Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, और आज का सेशन बहुत ज़्यादा अर्जेंट और इंपॉर्टेंट है। ध्यान से सुनो मेरे भाई, दो बातें करनी है सबसे इंपॉर्टेंट बातें, वो उसके बाद मैं सेशन को एंड करूंगा। सबसे पहली बात समझ गए, सबसे पहली बात करते हैं आपके जिस जिस के री एग्जाम आ गए हैं, ठीक है ना। एक बच्चे ने मुझे मैसेज कर दिया, यार भैया आज ही मैसेज किया है, ठीक है ना। ऐसे तो तीन चार बच्चे का है, लेकिन एक बच्चे ज़्यादा नर्वस है, उसके बारे में सुन लो ध्यान से। उस बच्चे ने बोला कि भैया इतने दिन से एग्जाम देने के बाद मैंने प्रिपरेशन मैंने छोड़ दी थी, अब फिर दस दिन में क्या पढ़े, अब लेवल क्या होगा, एग्जाम का पेपर हार्ड आएगा, उसके बाद साथ के साथ नॉर्मलाइजेशन कितने बढ़ेंगे अपने। तो सुनो ध्यान से सारे मेरे, मेरे भाई, जिस जिस के पेपर है ना, जिस जिस भाइयों का री एग्जाम पेपर है आपके तीस तारीख को, तो एक चीज़ जान लो, लेवल वही रहेगा जो पेपर में आ रहा था। अगर लेवल में चेंजेस आते हैं तो आपके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स भी मैक्सिमम मिलेंगे। तो टेंशन किसी चीज़ की नहीं लेनी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जितने भी पढ़े हो, प्रीवियस ईयर देखो, जो जो एनालिसिस देखे होगे उसके अनुसार अपनी प्रिपरेशन कर लो मेरे भाई, समझ गए। क्योंकि आपके री एग्जाम तीस के होने हैं, अगर आप पेपर उस दिन अच्छा करके आए थे तो फिर से आप अच्छा कर सकते हो, रिवीजन करते रहो लगातार, समझ गए। और बीच में इसलिए तो आप सबको बोल रहा था स्टडी मत छोड़ो, स्टडी मत छोड़ो, तो बस छोड़ दिए थे कि चलो अब तो सो ही जाते हैं, अब कोई टेंशन नहीं है। तो एक चीज़ ध्यान रखना मेरे भाई, जितने भी अपने एनालिसिस देखें उसको रिवीजन कर लो और बाकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रिवीजन कर लो, उतना में आपका हो जाएगा। कुछ भी पैटर्न चेंज नहीं होगा, जो लेवल है वही लेवल आएगा। अगर लेवल हट के आता है तो एक चीज़ समझ लो आप, सीधा सीधा आपके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स ज़्यादा इंक्रीज होंगे। अब दूसरे जो बात आती है, जिनके री एग्ज़ाम नहीं हुए हैं उस बच्चों का भी टेंशन है। वो बोल रहा है भैया सबका पेपर री एग्ज़ाम होगा क्या? अबे भाई, एसएससी ने सीधा सीधा अपने वेबसाइट पे ऑलरेडी पीडीएफ अपलोड कर चुका है, आप वहां से सर्च करोगे नहीं तो टेलीग्राम से ज्वाइन होके देख लेना मेरे भाई। जिस बच्चे को री एग्जाम है तीस तारीख तक, तीस तारीख के उनको एग्जाम होने वाले हैं, एडमिट कार्ड भी एक दो दिन में आ ही जाएगा, समझ गए। तो सबके री एग्जाम नहीं होंगे, टेंशन इस चीज़ से ना लो। और एक सबसे और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स ये है मेरे भाई, अगर आपके ये एसएससी वाले अगर फिजिकल ही लेट कराने थे, उनके मेडिकल ही लेट कराने थे, आपके ज्वाइनिंग ही लेट करवाने थे, तो वो इतनी जल्दी री एग्जाम क्यों लेते? वो इलेक्शन के बाद लेते ना। तो आप बात को समझो, नेक्स्ट वैकेंसी भी अगस्त में आपका है, ठीक है ना, अगस्त सितंबर से आपका फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएगा। तो सोच लो कि इस भ्रम में मत जियो मेरे भाई कि फिजिकल नहीं कर रहे हैं, अभी लेट आएगी, Answer Key कब आएगी, इस सब के बारे में। जैसे ही आपके तीस के एग्जाम री एग्जाम वाले ख़त्म होते हैं, उसके दो तीन चार दिन के बाद Answer Key आएगा। और साथ के साथ जो डेट मैं बताता हूँ ट्वेंटी नाइन अप्रैल से फ़िज़िकल या फ़र्स्ट मई से आपके फ़िज़िकल भी स्टार्ट हो जाएँगे। ये हंड्रेड परसेंट ट्रू इन्फॉर्मेशन आप सबको दे रहा हूँ मेरे भाई। सुन लो इस चीज़ को ध्यान से और टाइम बर्बाद मत करो। और एक चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि अगर आपके एग्ज़ाम री एग्ज़ाम नहीं हुए तो आप उतने दूसरे का मजाक मत उड़ाया करो, ठीक है ना? जिसके री एग्ज़ाम हो उसके लंग के लगे, यार क्या क्यों डिमोटिवेट करते हो उनको? इसमें क्या जा रहा है आपका? यार आप सब भाई हो ना, मिल के रहते हो यार, तो फिर दूसरे को किसी का री एग्ज़ाम आ गया तो उससे क्यों आप बोल रहे हो कि यार आप तेरे लंग लगेंगे लंका, ये प्रिपरेशन छोड़ रखी है। हमेशा जीवन में किसी को डिमोटिवेट नहीं करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मुझे, मैं नहीं सुनना चाहता मेरे भाई। और अगर आपके किसी भाई के बगल में भाई का अगर पड़ता है तो उसको ऐसा मत करना यार, ठीक है ना? क्योंकि ऑलरेडी उसकी मोरल डाउन हो चुकी है यार, पेपर वो अच्छा करके आया, फिर से उसके पेपर देने उसको जाना है, तो ये तो गलत बात है ना मेरे भाई, ये तो गलत बात है। तो उसको सहानुभूति दो, कोई बात नहीं, जो क्वेश्चन एग्जाम में ख़राब किया उसको अच्छा करके आओ। और इतना मैं हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ मेरे भाई, कुछ भी आपका नहीं बिगड़ा है, बस जो बिगड़ा है एक वो माइंडसेट को फ्री कर लेना बस, कि चलो कोई बात नहीं है, एक टेस्ट ही है, जाके दे देना है। जैसे पिछली बार दिए थे उसी बार, बस जितने भी कॉन्सेप्ट उसको रिवीजन करके जाना, सात आठ दिन में जितने दिन बचे हैं रिवीजन करके जाना, अच्छे जाएँगे पेपर, और पेपर पूरा जो लगातार आ रहा था उसी लेवल पर रहेगा, कुछ भी अलग नहीं आएगा, समझ गए। बाकी टेंशन किसी चीज़ की नहीं लेनी, इस चीज़ को समझो। और एक चीज़ ध्यान रखना मेरे भाई, इस बार चाहे जितनी भी बाधाएं आए आपसे, आपका री एग्ज़ाम हो कुछ भी हो, मन में दृढ़ निश्चय कर लो, सिलेक्शन तो लेना ही इस बार है। कितना बार री एग्ज़ाम हुआ कुछ भी हो, ये सोच के चलना, समझ गए। अगली बार हमेशा अगली बार ही हो जाती है, समझ गए इस चीज़ को। तो बाकी यही इन्फॉर्मेशन आप सबको देनी थी। बाकी आप सबकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है कमेंट सेक्शन जरूर बताना, और फिजिकल की प्रिपरेशन कैसी चल रही है वो भी कमेंट सेक्शन बताना। और फिजिकल में गड़बड़ किए ना फिर रोते रह जाना, ठीक है ना। फिजिकल में गड़बड़ नहीं होना चाहिए मेरे भाई, सारे बच्चे फिजिकल पे ध्यान दो, साथ के साथ आपके स्टडी पे भी फोकस करो, क्योंकि आने वाले बहुत सारे एग्जाम एग्जामिनेशन आपके नज़दीक है, ठीक है। तो बाकी जो चैनल पे नए जुड़ते जाएंगे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर कर देना। और एक तो ऐसा बंदा है ना, एग्जाम कैंसिल के बारे में अपलोड किया तो वो पता क्या है मैसेज कर रहा है, मैसेज लिख रहा है कि फर्जी वीडियो, कि रॉन्ग इन्फॉर्मेशन। पता है बहुत सारे भाई ना नोटिस नहीं देखते हैं, रियल बात तो ये है, नोटिस बिना देखे ही कुछ ही बोल देते किसी को। यार ऐसा मत किया करो, अगर कोई चीज़ इन्फॉर्मेशन अगर सटीक होती है, ऑफिशियल वेबसाइट से ले रखी है, तो फिर वो फर्जी कैसे हो सकती है, समझ गए। तो क्या बोलूँ मैं, कुछ बोलने के लायक नहीं हूँ। बाकी चल ठीक है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। बाकी सब टेलीग्राम से जुड़ जाना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है ना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।